फ्रेंड्स अभी आप देखो कि जो वाइजर इसका ये बिल्कुल क्लीन है। अभी जो वेपराइजर है मैं यहाँ पे इसे डाल देता हूँ, ठीक है। आप देखो यहाँ पे एक वेपर सा क्रिएट होने लगा, जो फॉग सा वो क्रिएट होने लगा है। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ ये जो हमारा एंटी फॉग इसे लगा के कि क्या इसके वजह से ये जो फॉग है ये जाता है कि नहीं जाता है। फ्रेंड्स चैनल पे अभी इस ब्रांड न्यू Bike का गिव अवे चल रहा है। Bike कौन सी है, गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना और विनर कब अनाउंस होगा, इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया है। इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। वीडियो को देख के आप ये जो गिव अवे यहाँ पे जरूर से पार्टिसिपेट कर ले। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends एक बार फिर से आज की इस वीडियो में सेफ राइडिंग को लेकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं। और आज की इस वीडियो में आपको जो anti fog and anti rain helmet visor film होता है इसके बारे में बताने वाला हूं, प्रैक्टिकली बताने वाला हूं। और इसके बारे में जानकारी होना इससे जरूरी है क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब हम लोग फुल फेस Helmet लगा के राइडिंग करते रहते हैं, उस दौरान जब हम लोग ब्रीदिंग करते हैं, ठीक है, एयर एक्सहेल करते हैं, सांस छोड़ते हैं, तो उस दौरान जो Helmet का वाइजर है वहां पर कई बार एज पर क्लाइमेट कंडीशन, मौसम के हिसाब से फॉग जो है वो जमा हो जाता है, वहां पे कोहरा जैसा जमा हो जाता है। कई बार हमें Helmet का वाइजर उठा के उंगलियों से साफ करना पड़ता है। कई बार हम लोग Helmet का वाइजर उठा के लगातार राइडिंग करते रहते हैं और बहुत बार ये जो फॉग है ये जो क्या करता है कि हमारी राइडिंग को अनसेफ बना देता है। साथ ही इस तरह का प्रॉब्लम जब रेनी सीजन हो या जब बारिश हो जाए उस टाइम पे Helmet के वाइजर पे जो पानी पड़ जाता है तो वो भी जो है वो विजिबिलिटी को कम कर देता है, ये भी राइडिंग को अनसेफ बना देता है। और इन सबसे छुटकारा पाने के लिए आप जो anti fog and anti rain जो फिल्म है इनका यूज कर सकते हो। मैं आपको आगे इस वीडियो में प्रैक्टिकली इन्हें जो हमारे Helmet है उनमें इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, बिफोर एंड आफ्टर का इफेक्ट यानी कि लगाने के बाद क्या फर्क पड़ता है ये सब मैं आपको प्रैक्टिकली बताने वाला हूं। वीडियो को आप पूरा जरूर से देखें। साथ ही यहां पे आपको दो चीजें पता होना चाहिए। पहली बात तो यह है कि अगर आपके पास कोई ऐसा Helmet है जहां पे जो वाइजर है वहां पे पहले से ही जो एंटी फॉग एंटी रेन वाला फिल्म नहीं दिया गया तो आप इन्हें अलग से मंगा के वाइजर में लगा सकते हो। इनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो आप अलग से मंगा सकते हो। और इसका प्राइस मैं वीडियो में आपको आगे बता दूंगा। साथ ही आज के टाइम पे बहुत सारे Helmet, जैसे कि Axor का मेरा Helmet है, तो यहाँ पे बहुत सारे Helmet के वाइजर में पहले से ही जो एंटी फॉग वगैरह है ये लगा के दिया जाता है। तो जो टॉप फाइव बेस्ट बजट फ्रेंडली जो एंटी फॉग के साथ आने वाले हेलमेट्स हैं इनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो आप चाहे तो इन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही इससे पहले के वीडियोस में आपको जो मोटो ब्लॉगिंग के लिए जो गियर होता है, जो मोटो ब्लॉगिंग के एसेसरीज होता है, इसके अलावा Bike और Scooter चलाते समय सेफ राइडिंग को लेकर बहुत सारे अलग अलग जो प्रोडक्ट होते हैं, अलग अलग जो गैजेट होते हैं, इन सब के ऊपर मैं वीडियो बनाया है। सारे ही जो प्रोडक्ट है उनका बाइंग लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दूंगा। तो एज पर रिक्वायरमेंट अगर आपको जरूरत है तो आप इन जो प्रोडक्ट है इन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो, मंगा सकते हो। चलिए फटाफट से मैं क्या करता हूं कि ये जो हमारे एंटी फॉग और एंटी रेन वाले फिल्म है इन्हें Helmet में इंस्टॉल करके इनका जो इफेक्ट है वो आपको शो कर देता हूं।
फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखो, मैंने यहाँ पे एक वेपराइजर रखा हुआ है, ये ऑलरेडी गर्म है तो वेपर जो भाप है वो आपको निकलता हुआ यहाँ पे कैमरा में दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये तो हमारा जो Helmet है इसके साथ ही आता है, मैं इसे यहाँ पे रख देता हूँ। बेसिकली ये हमारे पास मैंने दो अलग से ऑर्डर किया था, ये है एंटी फॉग। आप देखो आप rain proof anti fog film for helmet, दोनों सेम ही है। मैं आपको एक बार खोल के दिखा देता हूँ इसे फटाफट से, ठीक है, कि इसके अंदर से क्या निकलता है। चलो आप यहाँ पे देख लो, बिना टाइम गवाए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे हमारे पास एक जो एंटी फॉग फिल्म है ये यहाँ पे आ गया है, ठीक है। और इसके अंदर से आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, अभी देखो ये क्या है, स्क्रीन प्रोटेक्टर एसेसरी यहाँ पे दिया गया है। मैं इसे खोल के आपको दिखा देता हूँ कि क्या है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा जो स्क्रीन है, Helmet का जो वाइजर है, इसमें लगाने से पहले हमें इसे साफ करना, ये यहाँ पे दिया गया है। और सेम जो हमारा दूसरा है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख लो, यहाँ पे भी सेम वही चीज़ें हैं, ठीक है। मैं इसे भी यहाँ पे रख देता हूँ। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि देखो एंटी फॉग और एंटी रेन में ये डिफरेंस होता है कि अगर आपको जो हमारा फिल्म है इसे एज अ एंटी रेन, यानी कि जो पानी है, जो जो हमारा रेन हो रहा, बारिश हो रहा, उससे बचाने के लिए लगाना है तो आपको वाइजर में आगे यानी कि बाहर की तरफ इसे लगाना होगा, ठीक है। और सेम यही फिल्म को अगर आपको एंटी फॉग यूज़ करना है तो बेसिकली आपको क्या करना है कि जो वाइजर है इसके अंदर आपको इसे लगाना है इस तरह से, ठीक है। तो ये एंटी फॉग यानी कि अंदर से जो फॉग है वो क्रिएट नहीं होने देगा। ये जो फिल्म है वो कुछ इस तरह से काम करता है, ठीक है। अब मैं इन सबको साइड कर देता हूं, यहाँ पे जो वेपराइजर मैं इसे आगे कर लेता हूं। अब देखो बेसिकली मैं आपको एक डिफरेंस दिखाना चाहूँगा। बेसिकली डिफरेंस क्या होता है कि जो नॉर्मली क्या होता है कि जो हम खास करके जब मौसम अच्छा हो उस टाइम पे जो वाइजर है वो तो क्लीन रहता है, लेकिन जब थोड़ा धुंध कोहरा हो या ठंडे का मौसम हो वहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे स्टीम सा जनरेट होने लगता है, ठीक है। तो पहले मैं बिना ये जो फिल्म है इसे लगाए हुए जस्ट यहाँ पे मैं आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ एक बार पहले, ठीक है। आप स्टीम देखो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से, हालांकि ये एक्सट्रीम हो गया, इन जनरल इतना ज़्यादा जब हम लोग सांस छोड़ते हैं उस टाइम पे इतना ज़्यादा फॉग तो क्रिएट नहीं होता, लेकिन कुछ इस तरह से ही होता है। और जब मैं एक्सट्रीम करूंगा तभी ये सारी चीज़ जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से क्लियर हो पाएगी, ठीक है। ये देखो, है ना। तो इस तरह से फॉग जो है वो नॉर्मल लेवल पे ही जब हम लोग सांस छोड़ते हैं उस टाइम पे यहाँ पे क्रिएट हो जाता है, ठीक है। अब देखो पहला मैं चीज़ क्या करता हूँ, ठीक है, सबसे पहले मैं इसी Helmet में मैं क्या करता हूँ कि ये वाला जो हमारा एंटी फॉग फिल्म है इसे इसके अंदर में, ठीक है, इसके अंदर में मैं वाइजर खोल लेता हूं और इसके अंदर से पहले इसे इंस्टॉल करके दिखाता हूं, फिर हम लोग जो बिफोर एंड आफ्टर देखेंगे। फिलहाल तो देखो कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। अब चलिए इसे लगाने के बाद किस तरह से दिखाई देता है पहले मैं आपको वो शो कर देता हूं। अब यहाँ पे आप देखो, ठीक है, मैंने वाइजर जो है इसे खोल लिया है, थोड़ा सा ये गंदा है और चूंकि मैं अंदर में लगाने वाला हूं तो पहले मैं क्या करता हूं कि अंदर में इसे अच्छी तरह से साफ कर देता हूं। वाइजर क्लीन करने के लिए जो Helmet Cleaner Spray मैं इसका यूज़ करने वाला हूं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखो कि जो वाइज़र है वो बहुत अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है, बिल्कुल साफ हो गया है। अब ये जो फिल्म है वो मैं इसे अंदर से कुछ इस तरह से पहले लगा देता हूँ, फिर अब आपको शो कर देता हूँ। अब आप देखो कि जो एंटी फॉग फिल्म है वो मैंने यहाँ पे लगा लिया है, ठीक है। ये जो सेकंड नंबर वाला है इसे मैं पील ऑफ कर देता हूँ, बाहर निकाल लेता हूँ। ओके, देखिए ये मैंने यहाँ पे हटा दिया है और ये हमारा जो इंस्टॉलेशन है आप नज़दीक से एक बार देख लो, ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, ये लग चुका है। अब फटाफट से मैं इसे क्या करता हूँ, इस वाइज़र को जो Helmet है यहाँ पे मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पे देखो कि ये इंस्टॉल हो चुका है। अब चलिए इसे टेस्ट करने से पहले मैं क्या करता हूँ, फटाफट से यहाँ पे ये जो पिन लॉक दिया गया है इसे मैं भी लॉक कर लेता हूँ, ठीक है। एंटी फॉग फिल्म लगा लेता हूँ, ये फटाफट से लग जाएगा। और दोनों Helmet को हम लोग एक साथ टेस्ट करने वाला है कि ये काम करता है बेहतर कि वो काम करता है। अब यहाँ पे देखो, आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक पिन लॉक दिया गया है, तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन बहुत ज़्यादा आसान है। सिंपली ये क्या करना है कि जो पिन है इस पर हम कुछ इस तरह से पुश कर देंगे और ये लॉक हो जाएगा। और दूसरे तरफ भी यहाँ पे आप ऊपर में देखो, मैं यहाँ पे भी इसी तरह से सेम यहाँ पे क्या करने वाला हूँ कि जो हमारा पिन है इसे कुछ इस तरह से यहाँ पे लॉक कर दूंगा। देखो ये क्या हो गया कि ये अपना जगह पे आ गया, सेट हो गया और ये लॉक हो गया है। और यहाँ पे भी सेम हम लोग क्या करना है कि जो एक्स्ट्रा पोर्शन है, ये येलो येलो आपको दिखाई दे रहा है, मैं इसे बाहर निकाल देता हूँ कुछ इस तरह से। देखो यहाँ पे ये बाहर निकल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि इसमें भी जो हमारा एंटी फॉग है ये यहाँ पे लग चुका है। चलिए अब हम लोग टेस्ट करते हैं, देखते हैं कि कौन बेहतर काम करता है और क्या ये जो हमने एक्स्ट्रा लगाया है क्या ये सच में कुछ फ़ायदे का है कि नहीं है। चलिए हम लोग अब वो टेस्ट कर लेते हैं। चलिए अब मैं इसे इसके अंदर में डालता हूँ। अब आप देखो कि क्या इसके अंदर में रिजल्ट आने वाला है। देखो ऊपर वाले पोर्शन में फॉग हो गया है, मैं कंप्लीटली इसे पूरा लेके चलता हूँ, ठीक है। मैंने चारों तरफ में इसे घुमा दिया है। अब फ्रेंड्स फाइनली आप रिजल्ट यहाँ पे खुद से देख सकते हो। बहुत ही शॉकिंग है, मैंने खुद भी उम्मीद नहीं किया था कि इतना तो बेहतर रिजल्ट आएगा यहाँ पे। आप देखो कि इस वाले पोर्शन में जहाँ पे एंटी फॉग फिल्म नहीं लगा हुआ, यहाँ पे आपको फॉग दिखाई दे रहा है, ठीक है। नीचे में भी देख लो आप, साइड में भी देख लो आप, ठीक है। इन सारे एरियाज में आपको फॉग दिखाई दे रहा है। लेकिन जहाँ पे हमने एंटी फॉग फिल्म लगाया, आप यहाँ पे देखो कि ये अभी भी क्लीन है, ये विजिबल है और बहुत हद तक ये जो आपकी राइडिंग है इसे सेफ बना देगा। यानी कि आप समझ सकते हो कि जो रिजल्ट है वो मैंने आपको प्रैक्टिकली शो कर दिया। ये रिजल्ट जो है बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव है। देखो मैंने अंदर डाला हुआ है, ये फिर से यहाँ पे फॉग ऊपर में जमा हो गया, लेकिन नीचे वाला पोर्शन यहाँ पे भी जमा हो गया। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे आप देख लो कि कोई भी आपको फॉग नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैं इसे एक बार निकाल के भी दिखा देता हूँ आपको। देख लो आप, मैंने इसे उठा दिया है, ये देखो आप, ठीक है। इस पोर्शन में देखो क्या हाल है और अभी आप यहाँ पे देख लो इस वाले पोर्शन में यहाँ पे फॉग जमा नहीं है, यानी कि विजिबिलिटी बहुत हद तक साफ होने वाली है अगर आप ये जो एंटी फॉग फिल्म है इसे अपने Helmet के वाइजर में लगाते हो, ठीक है। तो पहला रिजल्ट जो है वो बहुत ही पॉजिटिव है, ठीक है। अब चलिए हम लोग सेकंड वाला आ जाते हैं, क्योंकि ये थोड़ा महंगा भी है और कंपनी के द्वारा आता है। चलिए हम लोग इसे चेक कर लेते हैं कि इसमें क्या रिजल्ट आता है। मैं इसे यहाँ पे डाल देता हूँ। हालांकि आप देखो कि पोर्शन बहुत ही कम यहाँ पे बचा हुआ है।
फिर भी मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको जो पॉसिबिलिटी है, ठीक है, कि यहाँ पे क्या रिजल्ट हमारा आता है। एक सेकंड में फिर से इसे डाल देता हूँ अच्छी तरह से, ठीक है, ओके। अब आप देखो यहाँ पे आपको रिजल्ट कुछ ही देर में समझ में आएगा कि क्या आया है। फ्रेंड्स ये तो और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर रहा है, क्योंकि आप ऊपर वाला पोर्शन देख लो, यहाँ पे आपको एक फॉग जो है, जो वेपर है, ठीक है, वो आपको धुंध से यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन जो पोर्शन में एंटी फॉग फिल्म लगा हुआ है ये अभी भी आपको साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। थोड़ा मैं इधर भी कर लेता हूँ, ओके, इस वाले पोर्शन में देख लो, तो जहां जहां पे एंटी फॉग फिल्म नहीं लगा हुआ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे आपको एक वेपर सा दिखाई दे रहा है जो क्रिएट हो रहा है, ठीक है। लेकिन इस पोर्शन में कोई भी वेपर नहीं है, मैं इसे बाहर निकाल देता हूं, तो आप देखो साफ आपको अंतर दिखाई दे रहा है और भी ज़्यादा ये विजिबल है। ऑब्वियस बात है कि इसके मुकाबले ये थोड़ा ज़्यादा महंगा है, लेकिन फिर भी आप देखो कि दोनों का ही रिजल्ट आप देख लो कि दोनों का रिजल्ट पॉजिटिव आया है। अभी भी आप देख लो, इस टाइम पे भी आप देख लो कि ऊपर वाले पोर्शन में आपको वेपर जो है, जो फॉग्स है वो दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी भी जो एंटी फॉग फिल्म दोनों का है, यहाँ पे आप देख लो कि यहाँ पे कोई भी धुंध कोहरा वगैरह इस तरह से नहीं है, ठीक है। मैं इसे निकाल लेता हूँ एक बार बाहर, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आप देखो, ठीक है, इस वाले पोर्शन में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये देख लो आप, ये देख लो, तो यानी कि यहाँ पे लेकिन आ गया, यहाँ पे वेपर से जमा हो गया, लेकिन ये तो बिल्कुल ही ड्राई है, बिल्कुल ही सूखा हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे आप देखो कि बिल्कुल ही सूखा हुआ है, यानी कि बहुत बेहतर तरीके से ये जो हमारी दोनों एंटी फॉग फिल्म है इन्होंने रिजल्ट दिया है, यानी कि पॉजिटिव रिजल्ट दिया है। चलिए अब हम लोग फाइनली चेक करते हैं कि जो रेन वाला क्या सच में वो काम करता है कि नहीं करता है। मैं जो ऊपर का पोर्शन है यहाँ पे वाइजर का, यहाँ पे जो एंटी रेन वाला फिल्म है वो लगा देता हूँ। फ्रेंड्स अब आप देखो ये जो मैंने एंटी रेन फिल्म है ये वाइजर के बाहर में लगा दिया है। मैं इसे पील ऑफ कर देता हूँ, ठीक है, इसे बाहर निकाल लेता हूँ, ओके। तो देखो, ठीक है, यहाँ पे आप देखो कि ये ऑलरेडी यहाँ पे अच्छी तरह से लग चुका है, चिपक चुका है, ठीक है। अब चलिए हम लोग टेस्टिंग करते हैं। मैं यहाँ पे इसका यूज़ करने वाला हूँ। अब हम लोग देखते हैं कि मैं इसे स्प्रे करूँगा वाटर यहाँ पे और लेट्स सी कि क्या रिजल्ट आता है, क्या पानी में भी ये काम करता है कि नहीं करता है, वो मैं देखने वाला हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब फ्रेंड इस पॉइंट ऑफ टाइम में देखा जाए तो ये एंटी रेन कोई बहुत अच्छी तरह से तो काम नहीं कर रहा। मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ, ठीक है, मैं थोड़ा पानी ज़्यादा करता हूँ क्योंकि रेन में जब ज़्यादा बारिश आता तो कैसे काम करेगा वो चेक करने के लिए, ठीक है। तो मान लो कुछ इस तरह से बारिश हुआ तो एंटी रेन के लिए मैं कहना चाहूँगा कि ये बहुत कुछ ज़्यादा अच्छी तरह से तो काम नहीं कर रहा जितना कि एंटी फॉग के लिए काम कर रहा था, क्योंकि ऑलमोस्ट ये वाला जो पोजीशन देख लो आप और ये वाला जो पोजीशन देख लो और फिलहाल ये वाला जो पोजीशन देख लो जहाँ पे ये लगा हुआ फिल्म, तो कोई बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से तो ये काम नहीं कर रहा। मैं कोई एक और काम करता हूँ कि मैं पानी थोड़ा ज़्यादा डाल के देखता हूँ, ठीक है, जैसे बारिश में आता तेज़ बारिश हो रहा उस टाइम पर कुछ होता है कि नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये तो बारिश का जो पानी है वो तो पिछलेगा ही नहीं, यहाँ पर ये कुछ यहाँ पर जम ही सा जा रहा है।
ठीक है, स्टे कर जा रहा है जैसे कि नॉर्मल हेलमेट्स में होता है। तो फिर यहाँ पे मैं ये कह सकता हूँ कि जो हमारा एंटी रेन है ये कोई बहुत अच्छी तरह से काम नहीं कर रहा है। एंटी फॉग के लिए बहुत जरूर अच्छी तरह से काम कर रहा है, लेकिन एंटी रेन के लिए मैं नहीं मान सकता हूँ कि ये अच्छी तरह से काम कर रहा है। तो मैं फिलहाल ये वाला जो है ये एंटी रेन के लिए तो रिकमेंड नहीं करूँगा, एंटी फॉग के लिए आप जरूर इसे ऑर्डर कर सकते हो, इसे मंगा सकते हो। तो फ्रेंड्स फाइनल रिजल्ट तो यही आया है कि जो एंटी फॉग फिल्म है ये दोनों ही Helmet में बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है और मैं आपको रिकमेंड भी करूंगा कि आप एंटी फॉग फिल्म खास करके अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो यहाँ पे अपने हेलमेट्स में जरूर से लगा लें। अगर प्राइस की बात करें तो आपको एक पीस जो एंटी फॉग फिल्म है ये आपको फोर नाइन्टी नाइन, चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। साथ ही अगर आप एंटी फॉग और एंटी रेन दोनों लगाना चाहते हो तो जो दो पीस अगर ऑर्डर करना है तो ये आपको सात सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जो Helmet जहां पे वाइजर में पहले से ही पिन लॉक के साथ जो एंटी फॉग फिल्म है वो आता है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, तो आप चाहो तो उन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.